सभी देशवासियों को मेरा नमस्कार। मुझे ये जानकर प्रसन्नता हुई है कि वर्ष 1955 से लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्मृति में आकाशवाणी द्वारा उनकी जयंती के अवसर पर व्याख्यान माला का आयोजन किया जाता है। इस आयोजन के द्वारा आकाशवाणी ने नेशनल ब्रॉडकास्टर के अपने दायित्व को निभाया है, क्योंकि सरदार पटेल सही अर्थ में राष्ट्र निर्माता थे। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने सरदार पटेल के विषय में लिखा था, and I quote, that there is today an India to think and talk about is very largely due to Sardar Patel's statesmanship and firm administration, unquote. Sardar Patel महान स्वतंत्रता सेनानी थे तथा स्वाधीन भारत की राष्ट्रीय और प्रशासनिक एकता के अद्भुत शिल्पकार थे। उनकी जयंती के पावन अवसर पर सभी कृतज्ञ देशवासियों की ओर से मैं उनकी स्मृति को सादर नमन करती हूँ। स्वाधीनता के समय भारत का लगभग 40 प्रतिशत क्षेत्र बड़ी छोटी रियासतों में बांटा हुआ था। उन 550 से अधिक रियासतों में राजसत्ता थी। एकता और लोकतंत्र की दिशा में हमारे देश को काफ़ी लंबी दूर तय करनी थी। काम बहुत कठिन था। बापू ने कहा था कि उस कठिन काम को सरदार पटेल ही कर सकते थे। स्वाधीनता के बाद तेरह महीने की अवधि में भारत को एकजुट करने की भगीरथ प्रयास द्वारा सरदार पटेल ने विश्व इतिहास का एक अनुपम अध्याय रचा है। विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र को एकजुट करने वाले सरदार पटेल के सम्मान में विश्व के सबसे ऊंची प्रतिमा का निर्माण करवाकर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने देशवासियों के हृदय में सरदार पटेल के विराट व्यक्तित्व के प्रति आदर को मूर्त रूप प्रदान किया है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने सरदार पटेल के विषय में कहा था कि ऐसा स्वार्थ त्यागी व्यक्ति आपको और नहीं मिलेगा। बारडोली सत्याग्रह के दौरान बापू ने सरदार पटेल के असाधारण नेतृत्व को देखा था। बारदोली सत्याग्रह आंदोलन की सफलता को बारडोली विजय का नाम दिया गया। उस विजय से हमारे स्वाधीनता संग्राम को नई ऊर्जा मिली थी। स्वाधीनता प्राप्त होने के तुरंत बाद की उथल पुथल भरी परिस्थितियों में सरदार पटेल ने हमारे देश को एक सुदृढ़ प्रशासनिक व्यवस्था प्रदान की थी। उनकी चट्टान जैसी दृढ़ता ने हमारे नवोदीन राष्ट्र को अनेक कठिन परिस्थितियों से उबारा था। मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि इस बार के सरदार पटेल स्मृति व्याख्यान हेतु आकाशवाणी ने भारत की प्रगति में अंतरिक्ष विज्ञान के योगदान से देशवासियों को अवगत कराने के लिए इसरो के चेयरमैन डॉक्टर एस सोमनाथ जी को आमंत्रित किया है।
आज हमारे देश सरदार पटेल के आदर्शों के अनुरूप विकसित राष्ट्र बनने के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है। भारत की विकास यात्रा में हमारे अंतरिक्ष कार्यक्रम ने अमूल्य योगदान दिया है। पिछले वर्ष विक्रम लैंडर द्वारा चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव के पास उतरने का सीधा प्रसारण मैंने देखा था। सभी देशवासियों के साथ मैं भी गर्व का अनुभव कर रही थी। सरदार पटेल हमारे राष्ट्रीय एकता के प्रतीक पुरुष है। आइए सरदार पटेल की पावन स्मृति में हम सभी विकसित भारत के निर्माण के राष्ट्रीय लक्ष्य की दिशा में एकजुट होकर आगे बढ़ने का संकल्प लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।